Hello friends, Mamtavanshaj vlog में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं लेके आई हूँ होम रेमेडी, जिसकी हेल्प से आप अपने स्किन को ग्लोइंग बना सकते हैं। और कैसे मैं बताने वाली हूँ कि आप अपने नेल्स को घर की चीज़ों से और अपने स्किन को, अपने फेस को कैसे स्क्रब कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। इसमें सबसे पहले हमने ले लिया है coffeepowder. घर में बहुत ही आसानी से मिल जाता है, नहीं तो आप पाउच मंगा लीजिए। इसमें हमने लिए चीनी ली है, बहुत ही बारीक वाली चीनी लेनी है, मोटी चीनी नहीं लेनी है, नहीं तो आपकी जो स्किन है स्क्रब करते हुए छिल सकती है। अब हमने ले लिया है कोकोनट ऑयल, एक चम्मच कोकोनट ऑयल हम इसमें मिक्स कर लेंगे। नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हमने थोड़ा सा ले लिया है lemon जूस, नींबू का रस। अब हम इन्हें मिक्स करेंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। और आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करके ऑल करना ना भूलिएगा। इससे सारी जो न्यू वीडियोस आती हैं उनकी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें और मेरी नई नई वीडियोस आपके पास पहुंचती रहें। अब हमने इसमें मिक्स कर लिया है शहद, थोड़ा सा शहद यूज़ किया है हमने। और आप चाहें तो इसमें अगर आपके पास रॉ मिल्क है तो आप इसमें थोड़ा सा रॉ मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं, कच्चा दूध अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप वो भी मिक्स कर सकते हैं। बहुत ही थोड़ा सा मिक्स करना है, एक चम्मच, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम इसे मिक्स करने के बाद करेंगे अप्लाई। इससे स्किन को बिल्कुल भी कोई हार्म नहीं होता है, कोई भी नुकसान देने वाली चीज़ नहीं है। आप इसे हाथों पे, फेस पे स्क्रब कर सकते हैं अच्छे से। और मैं यहाँ पर अपने हाथ पे इसे अप्लाई कर रही हूँ। आप इसे हाथ, पैर, फेस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। अच्छे से धीरे धीरे अप्लाई करके हम इसे करेंगे स्क्रब। जब तक जो हमारी चीनी है वो मेल्ट ना हो जाए तब तक हम इसे स्क्रब करते रहेंगे। बहुत ही धीरे हल्के हाथ से स्क्रब करना है, नहीं तो आपकी जो स्किन है वो छिल सकती है। इसलिए बहुत ही हल्के हाथ से स्क्रब कीजिए धीरे धीरे।
और इसका बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट आपको दिखाई देगा। ये वन डे चैलेंज है कि आप एक दिन में ही आपको ये स्क्रब करके बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि और भी रेमेडीज़ मैंने बताई हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट करना ना भूलिएगा। और आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और वापस आके मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको जो ये रेमेडी है वो कैसी लगी। हमने इसे अच्छे से स्क्रब कर लिया है। अच्छे से पूरा अपने हैंड्स पर, नेल्स पर आप इसे अच्छे से यूज़ कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। अगर आपको स्टेप्स नहीं आते हैं तो भी कोई बात नहीं है। देखिए अब मैं आपको इसे टिश्यू पेपर से मैं इसे दिखाती हूँ साफ़ करके। देखिए कितना एक ग्लोइंग एकदम सा हैंड दिखाई दे रहा है। वन डे चैलेंज है, अगर आप इसे तुरंत रिज़ल्ट देखना चाहते हैं तो आप इसे ज़रूर यूज़ कीजिए। और कोई भी ज़्यादा खर्चा नहीं है इसमें, बहुत ही आराम से आप इसे घर में ही चीज़ें अवेलेबल होती हैं। नहीं है तो आप उसी अकॉर्डिंग बहुत ही कम रुपीस का आता है coffeepowder, वो मंगा सकते हैं। बाकी चीज़ें घर में होती ही हैं अवेलेबल। अब हम इसके बाद बनाएंगे फेस पैक, जो हमें इसके बाद लगाना होता है पैक, वो बना लेंगे। इसके लिए मैंने थोड़ा सा besan ले लिया है, बहुत एक चुटकी हल्दी ली है और मैं इसमें थोड़ा सा क्रीम मिक्स करूँगी। आप कोई भी फ्रूट क्रीम यूज़ कर सकते हैं। मैंने एटीट्यूड की क्रीम ली है, एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है ये एटीट्यूड, बहुत ही अच्छी मानी हुई कंपनी है, उसकी क्रीम मैंने ली है। यहाँ पर एक चम्मच क्रीम ली है। अब हम इसे कर लेंगे मिक्स, अच्छे से मिक्स करके। बाकी हमें इसमें कुछ नहीं ऐड करना है। जब अच्छे से ये ऐड हो जाए, देखिए बहुत बढ़िया अब मिक्स हो गया है, ये पेस्ट की तरह तैयार हो गया है। जैसे हम, आप इसमें चाहें तो चंदन और ऐड कर सकते हैं, जैसे हम फेस पैक यूज़ करते हैं। नहीं तो आप अगर मार्केट का कोई फेस पैक यूज़ कर रहे हैं तो आप उस स्क्रब के बाद वो फेस पैक भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसके बाद इसे करूँगी अप्लाई अपने हैंड पर। अच्छे से मैं इसको अप्लाई करती हूँ।
ये केवल हैंड के लिए नहीं, आप इसे अपनी फेस पर, पैरों पर भी यूज़ कर सकते हैं और कोई भी हार्म नहीं है इससे। अच्छे से इसे पूरा हैंड पर लगा लीजिए और उसके बाद इसे आपको तुरंत वॉश नहीं करना है, इसे आप पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। ऐसे ही स्क्रब करने के बाद भी जो मैंने आपको बताई है रेमेडी, जो तरीका बताया है, उसको भी आपको एकदम हाथ को नहीं धोना है, थोड़ा पाँच दस मिनट के लिए रुक जाइए, फिर उसके बाद वॉश कीजिए। अच्छे से लगाने के बाद हम इसे हाथ पे देखिए हमने अच्छे से इसको अप्लाई कर लिया है। और जब ये आपको लगे कि अब ये सूख गया है आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स, तब आप इसको वॉश कर लीजिएगा। मैं इसे थोड़ी देर इसको ऐसे ही रखे रहने देती हूँ और फिर मैं इसके बाद इसे हमने वॉश कर लिया हैंड को। देखिए बिल्कुल बहुत ही ग्लोइंग सा हो गया ये स्किन, बहुत ही अच्छा अमेजिंग रिजल्ट मिलता है और इसे कोई भी स्किन को कोई भी हार्म नहीं होता है। तो प्लीज़ आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इसके बाद मैं बताने वाली हूँ अपने नेल्स को आपको कैसे साफ़ करना है। नेल्स जो है वो काम करते हुए बहुत गंदे हो जाते हैं। तो हमने ले लिया एक lemon और उसको कर लिया हमने कट। इसके बाद जो घर में सोडा होता है खाने वाला, वो मैंने इस पर लगा लिया है थोड़ा सा। अच्छे से इसको लगा लीजिए और उसके बाद हम इसे अपने नेल्स करेंगे रब। अच्छे से अपने नेल्स पर इसे रब करिए। आप इसे अपने हैंड्स पर और अपनी लेग्स पर, पैरों पर, नए नेल्स पर, पैरों के नेल्स पर भी आप अच्छे से इसे यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से रगड़िए धीरे धीरे हाथों से। और आप देखेंगे आपको पाँच दस मिनट में बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। देखिए मैंने इसको अच्छे से रगड़ लिया है। नेल्स जो हैं वो बहुत ही जल्दी येलो पड़ जाते हैं अगर घर घर में कुछ भी काम कर रहे हैं। देखिए मैंने हैंड्स को कर लिया है वॉश और देखिए कितना सुंदर और glowingskin हमारी हो गई है, नेल्स भी कितने साफ़ हो गए हैं। तो आप मेरी वीडियो पे बनी रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।